नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel Share Market Analysis में। दोस्तों, मैंने एक वीडियो बनाई है इन्फोसिस वर्सेस विप्रो, जिसपे मेरे पास काफी सारे कमेंट्स आए कि एक इन्फोसिस वर्सेस टीसीएस पे वीडियो बनाओ। तो ये वीडियो आप सभी के लिए इन्फोसिस वर्सेस टीसीएस पे, दोनों IT stocks हैं, दोनों ही IT stocks के लीडर हैं कहीं ना कहीं। एक इंडिया की सबसे लार्जेस्ट IT company है और एक सेकंड लार्जेस्ट IT company है। ये तो आपको हो गया मार्केट कैप के अकॉर्डिंग लार्जेस्ट और second largest, but financial ratio क्या कहते हैं, कौन सा बेस्ट है एंड कौन सा ज्यादा पैसा बनाकर आपको लॉन्ग टर्म में दे सकता है, इसके बारे में बात करेंगे। हालांकि दोनों की अपनी अपनी रिस्पेक्ट है एंड बहुत ही ज्यादा रिस्पेक्ट है मार्केट में। ये स्टॉक्स अगर आपकी पोर्टफोलियो में तो कितना भी डाउन हो, लोग यही कहेंगे बने रहो, कोई दिक्कत बात नहीं है, ऊपर आ जाएंगे, क्योंकि इन स्टॉक्स ने आपको पिछले कुछ सालों में काफी बड़ा पैसा बना के दिया है। तो चलिए दोस्तों, इसी के बारे में बात करता हूं, वीडियो को आगे बढ़ाता हूं एंड बात करते हैं इन्फोसिस वर्सेस विप्रो। तो सबसे पहले देखते हैं इन्फोसिस के फाइनेंशियल्स एंड इन्फोसिस के रेशियोज कैसे हैं। दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, जो लोग चैनल पे पहली बार आए हो प्लीज को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दें ताकि मेरी वीडियो आप लोगों तक पहुंचे सबसे पहले। एंड दोस्तों, ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगे, समझ में आए तो प्लीज यार इसको साथ के साथ लाइक भी कर देना ताकि मुझे मोटिवेशन मिलती रहे। इन्फोसिस की बात करूं तो जैसा कि मैंने आपको बताया सेकंड लार्जेस्ट IT company है विद सिक्स लाख सेवेंटी थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैप है इस कंपनी का। इसका मार्केट कैप आठ लाख करोड़ तक का गया था एंड अभी करेक्शन के बाद आपको छह लाख सत्तर हजार के, छह लाख सत्तर हजार करोड़ के मार्केट कैप पे कंपनी अवेलेबल है। स्टॉक के हाई की बात करें तो 1954 का हाई है एंड 1367 का लो है 52 वीक। अभी स्टॉक लगभग आपका करंट मार्केट प्राइस के बारे में बात करूं तो 1594 के लेवल्स पे आपको क्लोजिंग देखने को मिली थी फ्राइडे के सेशन में। स्टॉक के वैल्यूएशन वाइज बात करें तो प्राइस टू अर्निंग इसकी 30 के प्राइस टू अर्निंग पे मिल रहा है, यानी कि पीई जो है इसका वो 30 का है and book value per share 175 rupees की है, जिसके सामने आप कह सकते हैं ये स्टॉक ऑलमोस्ट 9 टाइम्स पे ट्रेड करता है। 9 टाइम्स पे यानी कि 9 की बुक वैल्यू पे, 9 टाइम्स की बुक वैल्यू पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है। रिटर्न ऑन इक्विटी लगभग 37% का है, जो कि बहुत ही शानदार होता है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉय भी 30% का है, ये भी बहुत ही शानदार है। एंड सबसे अच्छी बात यह है कि इस कंपनी का मैनेजमेंट बहुत शानदार है। मैनेजमेंट शानदार होने का मतलब क्या है यार, जो इन्वेस्टर्स के लिए काम करे, बोनस प्लस डिविडेंड कंटिन्यू आप सभी के लिए कंपनी देती हुई आई है एंड आगे भी देती रहेगी, ऐसी उम्मीद करते हैं। तो ये कहीं ना कहीं इसके फाइनेंशियल्स हैं। और मैं आपको कुछ बताऊं तो कैश रिच कंपनी है, डेट फ्री कंपनी है, company has a good return on equity track record.
Three years return on equities almost 27.2%, तो बहुत शानदार है। Company has been maintaining a healthy dividend pay out of 54.3%, तो ये बहुत अच्छा है। खराब क्या है, एक वही 9 टाइम्स की प्राइस टू बुक वैल्यू पे मिल रहा है। एंड आप इसके नीचे के सारे आईटी स्टॉक्स देखेंगे ना लार्ज कैप में, तो वो आपको अराउंड 4 टाइम्स, 3 टाइम्स और अराउंड 4 टू 5 टाइम्स पे मिलेंगे। लेकिन वैल्यू होती है किसी चीज़ की, तो वो वैल्यू वाली बात है। बस इन्फोसिस का नाम है, सेकंड लार्जेस्ट है, तो इसको 9 टाइम्स की प्राइस टू बुक वैल्यू मिल रही है। इसमें एक और प्रॉब्लम वाली बात है, वो है ये promoters holding is low, 13% की प्रमोटर्स की होल्डिंग है। एंड ये काफी सारे नए निवेशक होते हैं, वो इस चीज को देख के डरते हैं। मैं आपको बता दूं, मार्केट में बहुत से ऐसे स्टॉक्स हैं जिनमें प्रमोटर्स का स्टेक आपको 0% दिखेगा। दैट मीन्स क्या ये स्टॉक खराब हो गए? इसका मतलब ये नहीं है कि ये स्टॉक खराब है। कुछ कंपनीज ऐसी होती हैं जिन्हें हाई मैनेजमेंट प्रोफाइल जो होती है वो मैनेज करती है। For example HDFC limited यानी हाउसिंग डेवलपमेंट फाइनेंस कॉर्पोरेशन, अगर इसका आप शेयर होल्डिंग पैटर्न देखोगे तो आपको प्रमोटर्स की होल्डिंग 0% दिखेगी। लेकिन क्या ये खराब है? नहीं। किसकी होल्डिंग ज्यादा है वहां पे वो देखो आप। एफ आई आईज और डी आई आईज जो हाईली मैनेज प्रोफाइल होती हैं, इनको F I I D I काफी ज्यादा होल्ड करते हैं, एक्वायर करते हैं। आईसीआईसीआई बैंक में भी आपको कुछ इसी तरीके का सीन दिखेगा। एंड बहुत सारी ऐसी बैंक्स हैं, बहुत सारे स्टॉक्स हैं, उनमें से एक स्टॉक इन्फोसिस भी है। हालांकि कंपनी कंटिन्यू बाय बैक करती है, आप देखते हो हायर प्राइस पे करती है अच्छे खासे। तो ये सारी चीजें आपको इन्फोसिस के लिए मैंने बताई। अब चलते हैं टीसीएस के बारे में, यानी टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज लिमिटेड, भारत की सबसे बड़ी IT company and Tata group का एक मेन हिस्सा भी कह सकते हैं आप। मार्केट कैप 12,44,000 करोड़ का, ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं इन्फोसिस से डबल ही है मार्केट कैप। इसके मार्केट कैप की बात करें तो लगभग 13.5 लाख करोड़ तक का मार्केट कैप था ऑलमोस्ट। अभी करंट मार्केट प्राइस 3400 का है, 52 वीक हाई 4046 का है, 52 वीक लो 2953 का है, जो कि अभी रिसेंटली लगा है। स्टॉक का पी 32 का है और हमने देखा था इन्फोसिस के पी की बात करें तो 30 का था, यानी वैल्यूएशन वाइज थोड़ा सा सस्ता है वो, बट टाटा ग्रुप का है प्लस मार्केट लीडर है, तो वैल्यूएशन में हल्का तो ऊपर ये रहने वाला है। क्योंकि अगर आप इन्फोसिस को किसी और आईटी कंपनी से कंपेयर करोगे एक्सेप्ट टीसीएस, तो इन्फोसिस ही आपको ऊपर दिखेगा क्योंकि उसकी वैल्यू ज्यादा है, वो मार्केट डिमांड में ज्यादा रहता है। इसी तरीके से टीसीएस की बात करें तो थोड़ा तो आपको महंगा मिलेगा। प्राइस टू बुक वैल्यू की बात करें तो 244 रुपीस की प्राइस टू बुक वैल्यू पे ट्रेड कर रहा है, ऑलमोस्ट 14 टाइम्स की। ये कुछ ज्यादा हो गया। जहां इन्फोसिस आपको 9 टाइम्स की प्राइस टू बुक वैल्यू मिल रहा है, ये आपको 14 टाइम्स मिल रहा है, तो ये थोड़ा सा ज्यादा है, बट मार्केट इसको रिस्पेक्ट देता है एंड ये आपको मेरे को देखने को मिलना ही था एंड जो कहीं ना कहीं बताया मैंने। रिटर्न ऑन इक्विटी 55% की, रिटर्न ऑन इक्विटी अगर आप sorry return on capital employ 55% की, अगर आप इन्फोसिस के केस में देखें तो 37% की है।
यानी कि काफी ऊपर है उसके मुकाबले। तो वैल्यूएशन ऊपर है तो फिर चीजें भी ऊपर है, देख सकते हैं आप। तो रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉय 55% है, रिटर्न ऑन इक्विटी 44% है। वहीं अगर इन्फोसिस के केस में देखें तो 30% की रिटर्न ऑन इक्विटी थी, तो बहुत ही तगड़े return on equity and return on capital employ हैं, बहुत ही तगड़े जिसे कहते हैं आप। अच्छी चीजें, कंपनी ये भी डेट फ्री है, तो यहाँ दोनों डेट फ्री हैं। Company has good return on equity track record 3 year, जहां पे इन्फोसिस का 27.2% का था, इस कंपनी का देखिए आप 40% का है, तो बहुत ज्यादा ऊपर है, तभी इसको अव्वल दर्जे की कंपनी कहा जाता है, ऐसे ही नहीं। Company has been maintaining, uh, company has been maintaining a healthy dividend payout of 56.4%, तो बहुत शानदार यार। Stock is trading at 14 times to its book value, तो ये महंगा है, मैंने आपको बता दिया। Company has been delivered poor sales growth of 10.2% over past 5 year, तो इसकी सेल्स जो वो थोड़ी सी कम है, डबल डिजिट में, बट थोड़ी सी कम है इन्फोसिस के सामने देखा जाए तो। अभी अब मैं आपको मेन चीजें बताऊं रिटर्न्स के बारे में कि कहां पे पैसा ज्यादा बनता है, तो दोस्तों यहाँ पे सीधा-सीधा मुझे लगता है इन्फोसिस में काफी बड़ा पैसा बनता है एज कंपेयर टू टीसीएस। अगर टीसीएस का मैं 10 साल के रिटर्न देखूं तो 432% के रिटर्न्स हैं, एंड अगर इन्फोसिस के देखूं तो ऑलमोस्ट सिमिलर 442% इन्फोसिस, एंड टीसीएस की बात करें तो four hundred forty, uh, 432 TCS। But dividend yield की बात करें तो टीसीएस की 1% की है एंड इन्फोसिस की लगभग 2% की है, तो बस यहां बाजी मार गया। आप बात करें कहां खरीदना चाहिए तो देखो दोस्तों इन दोनों स्टॉक्स में से टीसीएस आपको एज प्रेफर्ड पिक रखना चाहिए अगर आप ज्यादा सेफ्टी ढूंढते हैं अपनी पोर्टफोलियो में तो। एंड सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ शेयर होल्डिंग पैटर्न भी आपको आपके फेवर में मिलेगा। 73% लगभग प्रमोटर्स होल्ड करते हैं, 5-6% इक्विटी जो रिटेल इन्वेस्टर, बाकी सारी की सारी बड़े हाथों में। तो टीसीएस आपकी पोर्टफोलियो को सुरक्षा कवच देगा, लेकिन इन्फोसिस थोड़े ज्यादा रिटर्न्स दे सकता है एंड थोड़ी गिरावट भी मार्केट की करेक्शन में ज्यादा दिखा सकता है। बाकी दोनों स्टॉक बहुत अच्छे हैं। तो ये थी मेरी वीडियो, होप आपको समझ में आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day.